दोस्तों मैं योगेश माने अब सबका इगनाइट अकडेमी में इस तो आगत करता हूँ दोस्तों कुछ लोगों के मुझे मैसेज आ गए थे इसके रिगार्डिंग की सीजी पीडियम की जो एक्जाम है डिजाइन एंड पेटन की क्या उसकी एक्जाम ही कैंसल हो जाएंगी जैसे प्री को कैंसल किया है उन्होंने प्री को कैंसल किया क्योंकि धांदली जादा हुवी थी क्या वो रिक्रूटमेंट कैंसल करने वाले है क्या यह सवाल उन्होंने पूछाता कि सर क्या पॉसिबिलिटी है ऐसा होने की तो कोई पॉसिबिलिटी नहीं है अभी तक फिला डिपार्मेंट में यही चल रहा है कि एक्जाम को अच्छे तरीके से कैसे कंड़क्त किया जा और फिलाल QCI यही सोच रहा है कि वो खुद ही एक्जाम कंड़क करे उनको लगा कि नहीं वो एक्जाम में उतनी अच्छी तरीके से फिर दुबारा भी और्गनाईज नहीं कर पा है तो बिल्कुल इन अफवावों पे भरोसा रखना नहीं है अब अपना प्रिपरेशन जारी रखिए इंजिनेर्म सर्विसेस की 20 बार वैकंसी बहुत रियर है बहुत कम वैकंसी आ चुकी है तो आपका अल्टिमेट फोकस इसी एक्जाम पे होना चाहिए 100% आपके दे दिज अब भी टाइम है प्रिके लिए हो सकता है पूरा एक मैना मिले तो आपने प्रिपरेशन नहीं की हो फॉर्म खाली भर चुके हो प्रिपरेशन नहीं की तो भी ये पूरी 100% अच्छे से प्रिपरेशन एक मैने के अंदर की जा सकती है बस एम यही होना चाहिए कि मुझे प्रिपरेशन अच्छा हो चुका का अब उतना समय देने के जरुरत नहीं तो मैंने प्रिपरेशन नहीं के लिए एक डिस्क्रिप्टिव बैज भी लॉंच कर दिये उसके दो-तीन सब्जेक्ट मैंने पहले ही यह जो कैंसल हुई प्रिए न उसके पहले ही पढाही थी अब मंदे से मैं हीट ट्रांसपर पढाने जा रहा हूँ आपको वह बैज करनी है तो डि रेकॉर्डिंग अवेलेबल है आप उसको कवर कर सकते हो बिलकुल समय है अच्छे से 100% दे दीजिए हो जाएगा कोई अफवाओ पर भरोसा मत रखिये recruitment cancer नहीं होने वाली यह होने वाला ही है बस धांदली की बज़े से उन्होंने फिर re-exam की वह बहुत ही अच्छी बात हो गए नहीं तो पता नहीं 110 वाला भी safe था या नहीं जिन्होंने देखे ही लिका हुआ है तो फिर 110 का भी क्या मतलब है 100 का भी क्या मतलब है तो जो अच्छा ही हुआ अब exam पर अच्छे से focus कर दिए हां सभी date अब आगे आगे जाती रहेगी क्योंकि मेंस भी आगे जाना है उस time पर नहीं होगी clear तो सब कुछ अब revise होके हमारे सामने फिर दुबारा आ जाएगा तो यहां रुपता हो thank you so much guys for listening thank you so much